इसको आपका एक्सराइज बैंड के लिए इलास्टिक लेना है जो एक इंच चोड़ा हो कम से कम और ये एक मीटर का लेना है और उसके बाद आपको स्टिच करके इसको आपका एक्सराइज बैंड त्यार हो जाएगा तो आपको सबसे पहले ऐसे थंच में इसको पकड़ना है और इनहेल करते हुए नीचे से लेकर के पीछे जाना है और एक्जेल करते हुए वापस आना है इनहेल ठेक बैक एक्जेल का फोर्वाड ऐसे इस एक्सराइज को 20 टाइम्स करेंगे इनहेल एक्जेल इनहेल एक्जेल आई बॉल मोवमेंट एक्सराइज आईज के लिए बहुत अच्छी है इससे विजन इंप्रूवमेंट बहुत जल्दी होता है और बहुत अच्छे रिजर्ट मिलते हैं इस एक्सराइज को मैं आपको सजेश्ट करूँगा कि दिन में दो बार अवश्य करें तो इसके बॉल को धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में मूव करें सिकसो क्लोक पे आके ब्लिंग करें वापस आये 12 क्लोक पे ब्लिंग करें ऐसे धीरे धीरे इस एक्सराइज को करें और फिप्टी टाइम्स करें टोटलrans 50 बिक्स करना है ब्लिंग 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 एक साइड का हो जाने के बाद आप चाहे तो 2-3 सेकेंड के लिए रुके और इन्हेल एक्जेल कर ले तक आपको रिफ्रेश्ष नेश आए उसके बाद लेफ्ट साइड लेफ्ट हैंड से करें 12 o'clock से सुरू करके 6 o'clock पर आए ब्लिंग करें और धीरे धीरे वापस आए ब्लिंग करें ब्लिंग ब्लिंग इस exercise को दिन में दो बार करें बहुत अच्छे रेजल्ट्स मिलेंगे और कौसिस करें विदाउट ब्रेक करें और इसके साथ-साथ अगर आपको आईज में श्टेंड हो तो आतेली रब करके आप पामिंग कर सकते हैं next exercise है eye movements इसमें आपको कमर गर्दन सीधी रखके बैठना है और बिना गर्दन और सिर को move किये eyes को circle बनाते हुए eye movement exercise करनी है चलिए कैसे आप गर्दन सीधी रखके और बिना गर्दन को उपर उठाए उपर देखे 10 counts तक अब right में देखे और circle बनाते हुए lower बिलकुल down में देखे 10 count करे अब left में circle बनाते हुए 10 count करे अब circle को complete करते हुए फिर से उपर देखे एक राउंड होने के बाद आप बिलिंग कर सकते हैं ऐसे इस exercise के आपको 10 rounds रिपीट करने हैं और याद रखे कम से कम बिलिंग करने कोशिस करें और circle पूरा complete करें 10 rounds clockwise करें और 10 rounds anticlockwise अब मैं आपको anticlock करके दिखाता हूँ उपर देखे 10 counts करें left down right circle बनाते हुए उपर left down right circle बनाते हुए उपर twisting eye movement exercise आपका peripheral vision जिसको side vision भी बोलते हैं विजन इंप्रूब होता है और उसके अलावा आपके विजन की जो opacity होती है वो increase करता है मतलब उसकी distance को increase करता है इसके लिए आपको रूम के बीचो बीच खड़े हो जाए दिवार के पास और दिवार के center में खड़े हो और आपको दोनों corner right corner left corner को देख करके blink करना है यानि आपको right से गूम के ऐसे blink करना है left corner को देखके और left से गूम के right corner को ब्लिंक करें फिर left से twist करके right वाला corner देखके ब्लिंक करें right से blink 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 इस exercise को कम से कम 50 बार करें 50 blinks total 50 blinks farming exercise आखों के लिए सबसे best और rest करने के लिए सबसे अच्छी exercise है इस exercise को करने के दो तरीके हैं सबसे पहला तरीका है आप दोनों हतेलियों को आपस में अच्छे से रब करें जब तक कि दोनों हतेलिया गर्व ना हो जाए और उसके बाद आखे बंद करके वी बनाते हुए अपनी आखों को ढखे और five minutes के लिए आखे बंद करके बैठ जाए याद रहे कमर गर्दन सीधी होनी चाहिए और आखे खोलनी नहीं है आखे बिल्कुल बंद रखे और five minutes के लिए बिल्कुल सांथ चित होकर बैठ जाए आप चाहे तो टेबल पर बैठ कर भी पामिंग कर सकते हैं और अपनी elbows को rest देने के लिए कुसन इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अपनी elbows को टेबल पर रख सकते हैं लेकिन आखे नहीं खोलनी है five minutes के लिए आखे बंद रखनी हैं five minutes का आप चाहे तो घड़ी में या mobile phone में टाइमर भी लगा सकते हैं और times up होने के बाद आखे बंद रखते हुए याद रहे आखे तुरंद नहीं खोलनी है आखे बंद रखते वे फिर से दोनों हतेलियों को आपस में रब करना है और आखों को cover करना है फिर से ऐसा तीन बार दोर आएंगे फिर से हतेलियों रब करें आखों को ढखे वान मोर टाइम अब धीरे धीरे आखों को खोल दें ये सबसे बैश तरीका है इसके अलावा एक दूसरा तरीका है जिसके लिए आपको आई मास की जरुवत पड़ती है जो ब्लैक कलर का या किसी दूसरे कलर का भी आता है लेकिन मैं आपको ब्लैक कलर का सजेश्ट करूँगा क्योंकि इस एक्सरसाइज में आपको डार्क में ये पामिंग करनी होती है तो आप आई मास को ऐसे पहने और फाइव मिनेट्स के लिए बैट जाए आके बंद रखे और रिलेक्स होकर कमर गर्दन सीधी रखे फाइव मिनेट मिनेट्स के लिए बैट जाए जब फाइव मिनेट्स पूरा हो जाए फिर से अन्तिम प्रोसेस वही फोलो करना है मास को हटाना है आखे बंद रखनी है और हते लिया आपस में रब करते वे तीन बार आखों को डखना है और फिर दीर इसे आखे खौल देनी है ऐसे इस एक्सरसाइज को आप दिन में भी जब दी आपको कभी अपनी आईज ठकी हुई या इस एक्सरसाइज को आप दिन में कभी और किसी भी समय कर सकते है एक्सरसाइज विजन इप्रोव्मेंट के लिए बहुत जरूरी है और पामिंग के बाद ही इस एक्सरसाइज को आप करें तो हमारे हतेली में साथ पॉइंट्स होते हैं जिनको आपको हर पॉइंट्स को टैंट टाइम्स प्रेस करना है पहला point यहाँ पर है अंगुटे के बिलकुल अंतिम चोर पर दूसरा point आपकी index और middle finger के बीचो बीच और बाकी के points आपकी 5 finger tips को आपको 10-10 बार press करना है यहाँ से 10 times इसको press करेंगे फिर 10 times इसको press करेंगे और 10-10 times 5 finger tips को चलिए एक साथ करते हैं अब second point पांचो फिंगर टिप्स आराम से और comfortable pressure देते हुए press करें जितना आप दबाव महसूस कर सकें अब दूसरे हाथ से दूसरे हाथ में करें पांचो पॉइंट सेम हैं उन्हीं points पा 10-10 times प्रेस करना है पिंगर टिप्स दोनों हाथों में points प्रेस करने के बाद आपको eyes के आसपास भी कुछ points होते हैं जो आपको circular motion में प्रेस करने हैं यूज टू फिंगर्स आप अपनी इंडेक्स और मिडल फिंगर को सर्कल बनाते हुए यूज करें फर्स्ट पॉइंट आपकी eyes में जहां से आपकी आइब्रो सुरू होती है ठीक वहाँ पर सेंटर मिडल और थार्ड कोर्नर में नीचे कोर्नर मिडल और इनर पॉइंट इन चैंके चैंपॉइंट्स को टू फिंगर से रोटेशन करते हुए ऐसे धीरे धीरे मसाज करें कॉर्नर आखे बंद रखे इससे आई ज्यादा रिलेक्स होगी सेंटर और जो लाश्ट पॉइंट है यह बिल्कुल आखों के कॉर्नर में होता है जहां की हमारी टिर्स किेलेंड होती है उस्के उपर इंडेक्स फिंगर को रखboro तो के ओर धीरे धीरे कुर्लाइज रोटेट करें फाइव टाइमस है जिसके बाद सिंगर्स करते गे आइप्रो के ऊपर से धीरे धीरे आईज को मसाज करते हुए रिलेक्स करें, थ्री टू फाइब टाइम्स, और नीचे भी, आईज को डिटॉक्स करने के लिए सबसे बेस्ट मेतड है आई वाश करना, इसके लिए नेचुरल स्टाइल में या नेचुरोपैथी और आईरुवेदा में एक मेथड है जिसको आई वाश बोलते हैं, आई वाश के लिए स्पेशली डिजाइन कप होता है, जो आपको हमारी वेबसाइट या किसी दूसरी एकोमर्स वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, आई वाश कप परफेक्टली डिजाइन होता है आई सेप का ताकि आई वाश करते से मैं आपकी आई हार्ट ना हो, तो आप इसको परचेज कर ले और इसको आपको हलके से लुकवोम वाटर से आई वाश करना है, जब आप आई वाश करें इसमें आई वाश कप में पहले पानी भरें और फिर आख बंद करके आई पर लगाए उसके बाद गरदन सीधी करके 20 टाइम्स बिलिंग करना है, और हर बार आपको पानी चेंज करना है, पानी चेंज करके दुबारा से उसमें पानी भरिये और लेप्ट आई को फिर से 20 टाइम्स बिलिंग करिये, तो ऐसे आपको दोनों आइज को थ्री-थ्री टाइम्स वास करना है हर बार पानी चेंज करना है और इच टाइम्स 20 टाइम्स कम से कम बिलिंग करना है squeeze exercise आइज में blood circulation के लिए बहुत जरूरी है और इस exercise से आइज में blood circulation immediately हो जाता है इसके लिए आप कमर गर्दन सीधी रखके बैठ जाए और कमर गर्दन को सीधी रखते हुए आखों को जोर से squeeze करें और 10 counts करें उसके बाद आखों को खोल दें relax करें 5 count करें फिर से squeeze करें इस exercise को 20 times करें pen exercise का और भी advanced और extended वर्जन है 11 movement जिसमें हम seven movement वाले को ही both side extend करेंगे तो शुरू करते हैं यहां से one और धीरे धीरे pen को देखें आगे जाए फिर right मोड़े pen पर नज़र 3 4 यहां पर blink कर सकते हैं 5 6 यहां पर भी आप blink कर सकते हैं फिर दोनों हाथ change करें दोसरी side seven eight blink nine ten blink and eleven blink इस exercise को both side ten ten times करें एक बार फिर से मैं आपको repeat करके दिखा था हूँ one two three four five six blink hand change seven eight blink nine ten eleven high chart exercise high जो कि आपको देख रहा है जैसा कि दो अलग-अलग box में एक पे एच है और एक में आये हैं इसको भी आपको एक फिट दूर पकड़ना है और फिर pen की tip पर focus करते हूँ pen को धीरे धीरे आँखों के नज़दी के लाना है और जिस point पर H और I दोनों एक box में आ जाएं complete high बनाएं वहाँ पर रुके और उस पर focus कीजिए और इसको पांच बार repeat कीजिए चार्ट रेडिंग एक्सराइज विजन इंप्रोव्मेंट के लिए सबसे जरूरी है और इस exercise को सबसे last में करना है इस team लेने से पहले ये exercise आपको daily repeat करनी है और ये vision improvement के लिए बहुत अच्छी reading exercise है क्योंकि इससे आप daily read करेंगे और जब पहले दिन आपने check किया था उसके बाद आपको धीरे धीरे एक हपते या दो हपते बाद जब improvement दिखेगी तो आपका confidence boost होगा और इससे आपको vision improvement का पता चलेगा तो इस chart को 6 meter दूर अच्छी light में लगा दे अगर possible है तो ऐसी जगे चिपकाए जहां पे daylight आती है और उसके बाद आप बिना चस्मे के देखे कहां से आपको 4 line दिख रही है अगर आपको 4 line 4 line का मतलई is 6 by 18 वाली line आपको 6 meter से दिख रही ह। नहीं अगर 6 meter से नहीं दिख रही है तो 5 meter पे खड़े होकर देखे अगर 5 से नहीं दिख रही है तो 4 4 York 4 पे नहीं दिख रहा ही तो 3 पे 3 पे नहीं देख रहा ही तो दो मीटर से खड़े ओकर देखे अगर आपको दो जहां से भी जहां से भी आपको चार लाइन किलियर दिखती है वहाँ खड़े हो जाए और उसको रीड करें रीड करने का रूल क्या है सबसे पहले आपको लेप्ट आइस कवर करके राइट आइस से रीड करना है लेप्ट आइब बंद कीजिए और एक लेटर पढ़िए एक लेटर पढ़ा two and then close your eyes and count one two two seconds के लिए आँख बंद करें और two counts कीजिए और फिर next letter पढ़िए two one two zero one two five ऐसे रीड करना हर लेटर के बाद आँखे बंद करने है दो सेकेंड के लिए और जहां तक भी आप पढ़ सकते हैं तीन लाइन चार लाइन प्रांच लाइन वहां तक पढ़िए जब थोड़ा सा से खड़े ओके पड़े बहुत आई से आपको तुरंत इप्रूमेट दिखाई देगी अगर आपको चार लाइन दिख रही थी तो बहुत आई से आप एक्सरसाइज करने के बाद पांच भी लाइन भी धीरे धीरे पढ़ना सुरू कर देंगे तो इस एक्सरसाइज को डेली रिपीट करना है और अगर आपको शुरू में जब आप एक्सरसाइज प्रोग्राम सुरू किया है अपने अगर तब आपको चसमे में भी साथ लाइ दिख रही हैं तो उपर से पढ़ना सुरू करें हर लेटर के बाद आखे बंद करें और टू काउंट करें और ऐसे करके धीरे-धीरे 6 मीटर से आपको चस्मे में लाश्ट लाइन तक दिखने लगेगी जिसका उपला कि आपका विजन इंप्रूव हो रहा है और आपका विज कि है तो 5 यह 10 मिन तो 30-40 मिन एक्सराइज करने के बाद आपकी आइस पर बहुत स्ट्रेन आएगा जिसके लिए आईस को रिलैक्स करना जरूरी है तो निचुरोपैथी का सिंपल मेथाड है आई एक्सराइज को रिलैक्स करने के लिए आईस को पहले आप फेस पेस टीम ल लेनी फेस फेस टीम आपको 30 से 40 सेकिंड लेनी है ऐसे और कॉंस्टेंड बिलिंग करते रहना है पहले फेस पेस टीम ले फ्रंट फेस पे अगर आप चाहे तो टावल भी यूज कर सकते ऐसे कवर करें इससे जल्दी स्टीम हो जाएगी और जब आपके चहरे पर हलका सा स्वे लेने के बाद आपको गीला करके दोनों आइज पर लगाए और फाइब मिनेट्स के लिए बैठ जाया और रिलेक्स करें इससे आपकी आइज रिलेक्स हो जाएगे झाल झाल